इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने Phone Se Virus को डिलीट कर सकते हैं। तो अगर आपका फ़ोन बहुत ही स्लो चल रहा है, लैग हो रहा है या फिर हैंग हो रहा है, तो आपके फ़ोन में वायरस आ गया है। तो वायरस कैसे निकालें, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आप मेक श्योर कर लें, आप प्ले स्टोर के अलावा, यानी कि प्ले स्टोर के अलावा कहीं बाहर से, यानी कोई ब्राउज़र से कोई एपीके या कोई एप्लीकेशन डाउनलोड ना करें, ठीक है। कोई भी एपीके बाहर से डाउनलोड ना करें, जैसे आप कोई भी वेबसाइट से एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो ये ना करें, ठीक है। आप प्ले स्टोर से ही डाउनलोड करें, वो सेफ़ होता है। इसके बाद अब देखिए आपका फ़ोन स्लो क्यों होता है, क्योंकि आप बेवजह की यहाँ पर एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखते हैं जो आपके काम की नहीं होती है। तो बेसिकली क्या करें, जो भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में काम की नहीं है उसे अनइंस्टॉल कर दे। तो सिंपल तरीका है, देखिए कोई भी ऐप है, जैसे मेरे काम की ये ऐप नहीं है तो इसको मैं देर तक प्रेस करूँगा, यहाँ पे अनइंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से मैं इसे ओके करके अनइंस्टॉल कर दूँगा। तो इसी तरीके से देखिए यहाँ पर ये एप्लीकेशन अनइंस्टॉल हो गई है और ये थोड़ी देर में यहाँ से गायब, देखिए ये गायब हो गई है। तो इसी तरीके से जो भी एप्लीकेशन काम की नहीं है, आप सारी एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दें। इसके बाद आपको क्या करना है, अपने फ़ोन से कैचेस को क्लियर कर लेना है। आपके फ़ोन में बहुत सारी एप्लीकेशन यूज़ होती हैं और उसमें बहुत कैचेस जमा हो जाती हैं। तो अपने फ़ोन के एप्लीकेशन मैनेजर में जाइए, जैसे मैं गया यहाँ पर, और अब जो आपके फ़ोन में बड़ी-बड़ी एप्लीकेशन है, जैसे यूट्यूब है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, तो आप क्या करिए, जैसे यूट्यूब है, ठीक है, यूट्यूब में चले जाइए और इसके बाद आपको देखिए यहाँ पर स्टोरेज में आना है और देखिए यहाँ पर कैच 600 एम बी कैच जमा हो चुका है, तो यहाँ से क्लियर कर दें, ठीक है। इससे आपका फ़ोन की स्टोरेज बढ़ जाएगी और आपका फ़ोन फास्ट हो जाएगा। ज़्यादातर प्रॉब्लम स्टोरेज जब आपकी बढ़ कम हो जाती है, यानी बहुत सारी आप भर लेते हैं, बहुत सारे कैचेज आ जाते हैं, इसकी वजह से आपका फ़ोन हैंग होता है। इसी तरीके से आप दूसरी एप्लीकेशंस को भी कर लें, जैसे व्हाट्सएप में देख लें या स्नैपचैट में देख लें। इसी तरीके से आप सब में जा जा के उसकी कैच को यहाँ से क्लियर कर लें। डेटा क्लियर मत कीजिए, कैच को क्लियर करें, ठीक है। अपने फ़ोन से एंटीवायरस को डिलीट कर दे। अगर आपने प्ले स्टोर से कोई भी एंटीवायरस डाउनलोड किया है, आप देख सकते हैं ये सब एंटीवायरस दावा करते हैं कि आपके फ़ोन से वो वायरस को निकाल देंगे, बट ये सब फेक होते हैं। बहुत ही कम ऐसे होते हैं जो अच्छे होते हैं, बाकी सब फेक होते हैं। अगर आपने पैसे दिए हैं एंटीवायरस के लिए तो वो एंटीवायरस अच्छा होगा, बट अगर प्ले स्टोर से आप कोई भी एंटीवायरस डाउनलोड करते हैं तो ज़्यादातर वो खुद ही आपके फ़ोन में वायरस डाल देते हैं, फिर उसे क्लीन करके वो दिखा देते हैं। तो आप अपने फ़ोन से सारे एंटीवायरस को डिलीट कर दें, ठीक है। अब यहाँ पर आखिरी स्टेप, आपको आपके फाइल मैनेजर में जाना है। फाइल मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पर देखिए आपको आपकी स्टोरेज में जाना है। आपके फाइल मैनेजर में कोई ऐसा फोल्डर होगा जिसे आप जानते नहीं हैं, उसे खोल के देखेंगे तो उसमें कुछ भी उल्टा सीधा रहता है, कुछ काम का नहीं होता है, तो सिंपली उसे आप डिलीट कर दें। तो देखिए ये, इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। ऐसे ही आप और भी ढूंढ ढूंढ के डिलीट कर दीजिए जो काम के नहीं है। देखिए ये भी काम का नहीं है तो मैं इसे भी डिलीट कर दूंगा। सब आप डिलीट कर दीजिए। तो वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।